अयोध्या से मात्र 20 किलोमीचर की दूरी पर बसा नंदी ग्राम भारत के तिहास का वो पन्ना है जो आज भी भाई प्रेम, त्याग और साधना का प्रतीत है आज राम मंदर कथा सिरीस के साथवे एपिसोड में हम उस जगा की बात करेंगे जहां भगवान राम और उनके भाई भाई भरत का लिलट हुआ था आयोध्या से करीब 20 किलो मीटर दूरी पर बसे इस स्थल का उदाहरण तो उसी दास्कृत रमायर वालमी की रमायर सहित विभिन धर्म ग्रंधों में मिलता है ऐसी मानता है कि जब भरत को पता चला कि भगवान राम को वनवास मिला है तो वे प्रभु श्री राम को मनाने के लिए चल पड़े जब वे अपने भाई यानि की भगवान राम को वापस लाने में असफल रहे तो उन्होंने भगवान की चरण पादुका ही मांग ली और निराश मन से अयूध्या वापस लोटाएं अयूध्या आने के बाद उन्होंने 20 किलोमीटर दूर नंदी ग्राम में एक तपस्वी की तरहा रहने का प्रण लिया वालमी की रमायन में 115 सर्ग के दूसरे शलोक में महाशी वालमी की ने लिखा है इसका मतलब है कि भरत ने माताओं और कुल पुरोहिद से आग्या ली और नंदी ग्राम चले गए इसके बाद उन्होंने तपस्वी का वेश धारण किया और उसी वेश में ययूध्या पर शासन करने लगे महान भाई प्रेम का गवा नंदी ग्राम आज भी शुध्वालों के लिए आस्था का केंद्र है भरत महराज की तपोस्थली हनुमान भरत मिलनस्थल सेक्रो साल पुराना बर्गत का पेड़ आस्था के केंद्र बिंदू है भरत जिस कुंड में सनान करते थे उसे विक्सित कर आज सरोवर का रूप दे दिया गया है जिसे भरत कुंड के भी नाम से जाना जाता है